अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Sev Puri. इसे हम बिल्कुल बॉम्बे Street style Sev Puri बनाएंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम ठेले पे जाके खाते हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सब में पहले मैंने यहाँ पर चार बड़े बॉइल्ड आलू ले लिए हैं। आलू का छिलका निकाल के हम इसे अब अच्छे से मैश कर लेंगे। ये देखिए, आलू को हमने इस तरह से मैश कर लिया है। Sev puri बनाने के लिए हमें तीन तरह की चटनी चाहिए होगी, हरी चटनी, लाल चटनी और मीठी चटनी। हरी चटनी के लिए मैंने यहाँ पर तीन से चार हरी मिर्ची, थोड़ा सा कोतमीर, थोड़ा सा पुदीना, दो कली लहसुन के टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट, एक नींबू का जूस और थोड़ा सा पानी ऐड करके मैंने ग्राइंडर जार में इसे अच्छा सा ग्राइंड कर लिया है। फिर हमने मैश किए हुए आलू में वन टीस्पून नमक ऐड किया है ताकि आलू फीके फीके ना लगे। फिर मैं इसमें दो से तीन छोटे चम्मच हरी चटनी के ऐड कर दूंगी, पर अगर इसे बच्चे खाने वाले हैं तो आप इसे स्किप कर लीजिए, पर ऐसा करने से आलू में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। फिर हाथ के हेल्प से मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। दूसरी तरफ एक डिश में हम सारी पूरियों को इस तरह से अरेंज कर लेंगे। मैं यहाँ पर रेडीमेड पूरी यूज़ कर रही हूँ, आप चाहो तो इसे घर में भी बना सकते हो। अब सब में पहले एक एक पूरी उठाकर हम इसके ऊपर आलू रखेंगे। आलू को हम पूरी के ऊपर अच्छे से स्प्रेड करेंगे और थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में रखेंगे, क्योंकि हम इसे घर में बना रहे हैं इसलिए हम सारी चीज़ों को ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड कर सकते हैं। बाहर ठेले पे जब हम इसे खाते हैं तो बहुत ही कम क्वांटिटी में सारी चीज़ों को ऐड किया जाता है। इस तरह से Sev puri आप लोग ज़रूर बनाइए, आपको इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आलू को पूरी के ऊपर अच्छे से स्प्रेड करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हरी चटनी। चटनी आप अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा, आपको कितना तीखा कितना मीठा चाहिए उस हिसाब से आप इसमें ऐड कीजिएगा। फिर हम लाल चटनी ऐड करेंगे। लाल चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार से पाँच लौंगी मिर्ची को गर्म पानी में भीगने के लिए दस से पंद्रह मिनट रख दिया था। फिर मैंने एक ग्राइंडर जार में भीगी हुई लौंगी मिर्ची, पाँच से छः कली लहसुन के टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक नींबू और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अच्छा सा पीस लिया था। और इसी तरह से हमारी लाल चटनी रेडी हो गई। यहाँ पर मैंने लाल चटनी तीखी बनाई है, इसलिए मैंने लौंगी मिर्ची यूज़ की है। आप चाहो तो लौंगी मिर्ची के जगह पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद हम सभी पूरियों पे मीठी चटनी ऐड करेंगे। मीठी चटनी की रेसिपी यूट्यूब पे इजीली अवेलेबल है, पर आपको मेरी बनाई हुई मीठी चटनी की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं बहुत जल्द मीठी चटनी की रेसिपी भी डाल दूँगी। फिर हम इसमें बारीक चॉप किए हुए प्याज ऐड करेंगे, बारीक चॉप किए हुए टमाटो ऐड कर देंगे। प्याज और टमाटर आपको यहाँ पर बहुत ही फाइनली चॉप करना है।
फिर हम बारीक Sev इसमें ऐड करेंगे। Sev मैं यहाँ पर रेडीमेड ही यूज़ कर रही हूँ। आप लोग यहाँ पर मूंगफली के दाने या रोस्टेड मसाला चना दाल भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ पे ऐड नहीं कर रही हूँ, आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग यहाँ पे ऐड कर सकते हो। यहाँ पर हम चाट मसाला ऐड कर देंगे और साथ ही में थोड़ा सा काला नमक भी ऐड कर देंगे। Sev puri के ऊपर हम आधे नींबू का जूस ऐड कर देंगे। यहाँ पर नींबू आप ज़रूर ऐड कीजिएगा, नींबू से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसके बाद हम बारीक कटी हुई कोतमीर ऐड करेंगे। इस तरह से अब हमारी Sev puri बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए। बहुत ही जल्दी बन जाने वाला चाट है, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। इसी तरह की इजी और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ। मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।